जैई श्री किष्णा आप सभी का आध्यात्मिक और धार्मिक चैनल में हार्दिक स्वागत है कत अंक में हम चर्चा कर रहे थे कि किस प्रकार माता देव हुती को कपिल देव भगवान जी ने भक्तियोग की महमा का विस्तार करके वर्ण किया था उसी संखला को आगे बढ़ाते हुए हम स्रीमत भागवत महापुरान में उद्रित तर्दी स्कंद के पच्चीसमें अध्याय में वर्लिप इस भक्तियोग महमा की बारे में और चर्चा करेंगे जिसमें भगवान कपिल देव जी माता देहुती को अनेक प्रकार से भक्तियोग की महमा का वुरलन करते हैं उन्होंने कहा कि सताम्र संगान ममवीर्य संविदो भवन्ती हृत्कन रसाय नाहं कथा तज्चोशना दासुपवर्ग वर्तमनी स्रथा रतर भक्ति रनुक्रमिश्यती उनका कहना था कि सत्पुरुसों के समागम से जो मेरे पराक्रम का वास्तविज्ञान कराने वाले हैं और उनकी हिर्दय और कान प्री लगने वाली जो कथाये हैं उनका अनुसरन और समण करते रहते हैं भगवान कहते हैं कि इस प्रकार के सेवन करने से सीग रही मोक्ष मार्ग में स्रध्धा प्रेम और भक्ति का विकास होता है स्रध्धा रुतर भक्ति रनुक्र मिश्यती आगे भगवान कहते हैं कि भक्तिया पुमान जात विराग इंद्रियाद द्रस्टस्टुतान मद्र चनानु चिन्तया चित्तस्यत तो ग्रहणे योग युक्तो यतिश्यतेर शुभिर योग मार गही भगवान कहते हैं कि फिर मेरी स्रिष्टी आदी लिलाओं का चिन्तन करने से प्राप्त हुई भक्ति के द्वारा क्योंकि भगवान की जो लिलाएं हैं उन्हें लिलाओं का हम अगर अपने मन में चिन्तन करते रहें ध्यान करते रहें तो उसकेद्वारा जो भक्ति उत्पन होगी, उस भक्ति से लोकिक और जो पारलोकिक सुक्थ हैं, उसमें वेरागी हो जाए, और उसके हो जाने पर मनुष्य साउधान पूर्वक, साउधान होकर योग के भक्ति प्रदान सरल उपायूं से समाहित होकर फिर अनीयत न इस प्रकार भक्ति प्रकृति के गुणों से उत्पन्न हुई जो विशय हैं उनका त्याग करने से वेरागी युक्त होकर ज्ञान प्राप्त करने से और योग करने से भगवान कहते हैं कि मेरे प्रतिक्रीवी सुत्र भक्ति से मनुष्य मुझे अपने अंतर आत्मा में ही प्राप्त कर लेता है और अंतर आत्मा में वस्तुता इस विदेह में प्राप्त कर लेता है असेवयायं प्रकृत्यर गुणानां ग्याने ने वेराग्य विज्रम्भितेना योगे नमयर पितयाच भक्त्या मां प्रत्य गात्मान मिहावर उंधे भगवान कहते हैं कि मेरे भक्ती द्वारा किया गया जो भी पाय है उस उपाय में स्चुद्रता से पनुष्यगर अपने आप को खोल लेता है तो वह इस सांसारिक देह में भी अंतर आत्मा को प्राप्त कर सकता है तो इस प्रकार से भगवान ने भक्ति योग का मार्ग माता देहुती को बताया और उन्होंने कहा कि इस सरीर में मेरी लीलाओं का चिंतन करना ही मेरी भक्ती है तब माता देहुती कहती है कि भगवन आपकी वास्तविक जो भक्ती है उसका क्या सरूप है फिर वह प्रश्ट पूस्ती है और वो कहती है कि मेरी जैसी जो अबलाएं क्या उनके लिए भक्ती ठीक है और भक्ती ठीक है तो वो किस प्रकार की भक्ती ठीक है और जिसको वह सह पजरूप से कर सकें और निर्वान पद को प्राप्त कर सकें। योयोगो भगवत पालो निर्वानात पंच्त्ययोदितह की द्रशकति चांगानी यतस्तत्वाव बोधनम। भगवान से कहते हुए वे कहती हैं कि हे निर्वान शुरूप भगवन प्रभु जिसके द्वारा तक्तुग्यान का बोध होता है। और जो लक्ष को बेधने वाले बान के समान भगवान की प्राप्ति कराने वाला है। वह आपका कहाओ हुआ योग कैसा है। उस योग के कितने अंग हैं और इस प्रकार मुझे समझाइए कि मैं जिस दुर्बोध बिशय को सुगम तासी समझ सके। भगवान इस प्रशन को सुनकर बड़े प्रशन चित होते हैं और कहते हैं कि माता जिसका चित जिसका मन मात्र भगवान में ही लग गया है। ऐसे मनस्य की वेद वहित कर्मों में लगे हुए अर्थाथ कर्मंद्रिया और ज्ञानद्रिया दोनूं प्रकार की जो इंद्रिया हैं वह सत्तिमूर्ति स्रीहरी की प्रति स्वभावे की प्रवृत्ति है और वही भगवान की एहटों की भक्ति है अंदर की जितनी भी इंद्रियां भगवान की प्रती समर्पित हैं तो वह पून रोप से भगवान स्री हरीगे प्रती स्वाभावी की प्रकार की भक्ती हो जाती है देवा नाम गुण लिंगाना मानुस्ट्रविक कर्मणाम सत्वेवेक मनशो वृत्त ही स्वाभावी की तुया अनिमित्ता भागवती भक्ती ही सिध्धिर्गरी यशी जरत्याशु याकोशं निगीन मनलो यथा भगवान आगे कहते हैं कि इस प्रकार भक्ती करने से कर्म संसकारों से इस भंडार रूप लिंग सरीर का ततकाल शमन हो जाता है ततकाल वह भक्ती भगवान की चरणों की भक्ती मनुस्ट्री के सरीर की अनेक संतापों को दूर कर देती है भगवान आगे कहते हैं कि जो भी मनुस्ट्री मेरे प्रीति करने वाली कारी करता है मेरे चरणों में सेवा करता है और भगवान यह कहते हैं कि जितने भी संसार में कारी हैं उन संसार में कारी भगवान के निमत तो होकर अगर यह किये जाएं तो और एक दूसर से मिलकर प्रेमपूवक मेरे पराकरोम की चर्चा करते हैं तो ऐसे मनुष्य ऐसे भक्त मेरे साथ सायुजिक जो मेरे साथ एका की भाव है उसकी भी इच्छा नहीं करते हैं नेकात्मताम में इस प्रहंद के चन मत्पाद सेवा भेरताव मदीहा योन्योन्यतो भाग वताह प्रसज्य सभाजय अन्दैमम पौरुशानी पश्यन्तिते में रुश्यराण्यम संदह प्रसन्वक्त्रा रुणलोचनानी रूपानी दिव्यानी वरप्रदानी साकम वाजम स्प्रहणियाम वदंती भगवान कहते हैं कि ऐसे साधु जन अरुण नैन और मनुहर मुखारविंद से युक्त मेरे परम सुन्दर और वरदायक दिव्यरूपों की जहाकी करते हैं और उनके साथ संभाशन करते हैं जिस प्रकार के वहकारी हैं वो बड़े-बड़े तपस्वी भी इसके लिए लालाईत रहते हैं तैरदर्सनियावय वैरुदारव विलास थास एक्षितवाम शूक्त है भगवान कहते हैं कि इस प्रकार यदी मनुष्य दर्शनी अंग प्रतंग उदार हास रिलास मनोहर चितवन और सुमधरवानी से युक्त मेरे उन रूपों की माधुरी में उनका मन और इंद्रिय अगर फज भी जाते हैं तो ऐसी मेरी भक्ती चाहने वाले पर भी उन्हें परमपद की प्राप्ति करा देती है अगवान उसके बाद कहते हैं कि अविद्या की निवर्ति हो जाने पर जो मनुष्य के अंदर अविवेक पन हो जाता है उसकी निवर्ति होने पर वे मुझ्व मायापती के सत्यादी लोकों की भोग संपती भक्ति की प्रविट्टी के पहचाज स्वयम जो प्राप्त होने वाली अस्ट सिद्धी अर्थवाद वैकुंट लोक के भावधी एस्वरी की भी इच्छा नहीं करते हैं और मेरे धाम में पहुँचने पर उन्हें ये सब विभूतियां स्वयम ही प्राप्त हो जाती हैं अथो विभूतिम् महममाया विनस्ता मैस्वर्यमस्टांग मनुप्रवर्त्तम् स्रियं भागवतिम् वास्प्रहंदि भद्राम् परश्यमेते श्वन्वते तुलोके नकरहिचन्मत परहल शान्त रूपे नक्षन्तिन्नों में निमिशो लेडि हेती ये शामहम प्रिय आत्मा सुतस्चा साखागरु सुहर्दो गैवमिस्टम् भगवान कहते हैं कि जिनका एक मात्र मैं ही प्री हूँ मैं ही आत्मा हूँ मैं ही पुत्र हूँ मैं ही मित्र हूँ मैं ही गुरू हूँ मैं ही सुर्ध हूँ और मैं ही इस्ट्रदेव हूँ और ऐसे भक्त जो मेरे ही आश्रे में रहने वाले हैं और शान्ती मय हैं तो वो वेकुंड धाम में पहुँचकर किसी भी प्रकार से इन दिव्य भोकूं से रहित नहीं होती और ऐसे व्यक्तियों को नहीं मेरा काल चक्र ग्रश सकता है भगवान आगे कहते हैं कि माता जी जो लोग इह लोग और परलोग दोनु लोग में साथ जाने वाले जितने भी वास्नामे इस सरीर की इच्छाए हैं और सहीर से सम्मन्द रखने वाले जितने भी धन पसुच्यादी गराती पदार्त हैं उनको और शंग्रह को छोड़कर अनन भक्ती भाव से यदि मेरा भजन करते हैं तो मैं इस मृत्य रूप संसार से ऐसे भक्तों को पार कर देता हूँ इमम लोके तथे इमम लोके तथे मा इमम लोके तथे वा मुमात्मान मुहया इनम आत्मान नमनुएचे ये रायः पशो ग्रहा पृषज्य सर्वान्याश्य मामेवं विश्वतो मुखं भजन्तनन्या मक्त्या तान्मित्यो रती पारे भगवान माता देहूती को इस प्रकार भक्तियोग की बात पताते हैं और फिर कहते हैं मान्यत्रमत भगवतह प्रधान पुर्शेश्वरात आत्मरहस्थरभूता नाम भयम्ती व्रम्निवर्तते भगवान कहते हैं कि मैं साक्षाद भगवान हूँ परकृती और पुरुष का भी प्रगु हूँ तथा समस्त प्राणी जितने देधारी हैं मैं उनका आत्मा हूँ मेरे अलावा मेरे सिवा और किसी का आश्रय लेने से इस मृतु संसार में मृतु की रूप में जो महाभय है उससे छुटकारा नहीं मिलता क्यों नहीं मिलता क्योंकि मद्भयात वाति वातोयम सुर्यस तपति मद्भयात वर्सतिंद्रो दहयत तक नर मृतु स्चरति मद्भयात अगवान कहते हैं इस संसार में जो भी प्रकृती है जो भी पुरुष है उसका संचलन मेरे ही द्वारा होता है साथ ही मेरे भैसे वायू चलती है मेरे भैसे सूरी में गर्मी आती है सूरी तपता है और मेरे ही भैसे इंद्रु वर्षा करते हैं और मेरे ही भय से अगनी में उष्णता रहती है अगनी जलाती है और मेरे ही भय से मृत्यूद अपने कार्य में प्रविट्थ होती है ज्यान वेराग युक्ते न भक्ति योगे न योगे न छेमाय बाद मूलम में प्रविशनते कुतो भयम भगवान कहते हैं इस प्रकार ज्यान वेराग युक्त भक्ति योग से सानती प्राप्त करने के लिए विविन प्रकार के जो योगी जन हैं वो हमेरा ही चरण कमलों का आ अश्रे लेते हैं। क्योंकि इन सब का आत्मा मैं ही नहीं। भगवान देव मता देहुतु यह कहते हैं कि संसार में मनुष्य के लिए सबसे बड़ी कल्यान प्राप्ति यहीं पर है कि उसका जो चित है उसका जो मन है वह तीवर भक्तियोग के द्वारा मुझ में आकर स्थिर हो जाए। एतावानेव लोकेश्मिन उन्शाम निष्टेशोदयह तीवरेण भक्तियोगेन मनुमयर्पितं स्थिरं। इस प्रकार भगवान द्वारा दियेवे वचनों से भक्तियोग यहाँ पर समाप्त होता है। इसके पश्चाथ हम त्रतिश करंदे के 26 में अध्याय में प्रवेश्ट करेंगे। तब तक के लिए जए श्रीकृष्ट। झाल